गुजरात के वलसाड में ट्रेन में भीशवन आग लग गई है हम सफर सुपरफास्ट एक्स्प्रस के जनरेटर कोच में आग लगी है तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं जनरेटर कोच की आग ट्रेन के दूसरे डिबो तक फैल गई है ट्रेन में सवार सभी आत्रियों को घनिमत ये रही कि उतार लिया गया है आग पर काबू पाने की कोशिशे लगातार जारी है गुजरात की तस्वीरे जहां पर हम सफर ट्रेन के जनरेटर कोच में आग लग गई वलसाड में ये घटना हुई है और जनरेटर कोच से फैलते हुए बहुत जल्दी दूसरे कोचस में भी आग फैल गई हाला कि इसाग पर काबू पाने कोशिश जारी हो और सबसे बड़ी चिंता की बात जो यात्रियों को लेकर थी ये जनकारी सामने आ रही कि जो यात्री है उनको स्रक्षट उतार लिया गया है गुजराद के वलसाड की घटना है अब जनरेटर रूम में कैसे इसाग की शुरुआत हुई क्योंकि ये भी अपने आप में एक बड़ा कंसन है इसको लेकर आगे जाच की बात कही जारी लेकिन अभी सबसे बड़ी बात ये कि जो प्रात्मिक्ता है इसाग पर काबू पाने की वो कोशिश की जारी है और साथ ही सभी यात्रियों को उतार लिया गया है जनरेटर कोच की आग ट्रेन के दूसरे डिब्बो तक फैली है जो जानकारी और आग को देखकर आप अंदासा लगा सकते हैं कि आग कितनी जादा भीशन है और कितनी तीवरता के साथ कितनी तेसी के साथ ये आग फैली है तो हम सफर ट्रेन है हम सफर एक्स्प्रेस और इस के जनरेटर कोच में आग लग गई काफी भीशन आग और आप देख भी पा रहें तस्फिरों में कि कैसे जो जनरेटर कोच है इसके बाद साथ लगते हुए जो पैसेंजर कोचिस हैं उनमें भी आग लगी हुई है यह सबसे बड़ी राहत की बात है गुजरात के वलसार में यह आग की घटना सामने आई है हम सफर एक्स्प्रेस में जो आग लग गई अब आग कैसे लगी क्या हुआ था यह भी जाच का विशय बना हुआ है लेकिन अभी प्रात्मिक्ता यह है कि इस आग पर काबू पाया जाए जल से जल इस आग को बुझाया जाए यह बहुत बड़ी प्रात्मिक्ता है अब जरा तस्फिरों को आप देखे तस्फिरा आपके सामने यह देखे यह आपको पैसेंजर कोच है जो नजर आ रहे हैं यहाँ पर आप देखे यह हमसफर ट्रेन है हमसफर ट्रेन का यह जिसमें सबसे पहले आग लगती है और इसके बाद यह देखे यह आपको पैसेंजर कोच नजर आ रहे हैं एक और दो दो पैसेंजर कोच कम सकम यहाँ तस्फिरों में साफ तोर पर आपको नजर में आ रहे हैं जिसमें आग लगी काला धुआ और आग की जो लप्टे हैं व की जा रही है जो सबसे बड़ी प्रात्मिकता बनी हुई है